नमस्कार दोस्तों, मैं बसंत कुमार राव आपका स्वागत करता हूं entertainment and study YouTube channel में। दोस्तों, मैं इस video में आपको बताऊंगा DRDO MTS का practice set, जो कि यह practice set GS का है। यह practice set 1 है। इसके बाद आपको practice set 1, 2, 3, 4, 5 लगातार मिलते जाएंगे। तो देखते हैं दोस्तों, आप कितना question अटेम्प्ट कर सकते हैं, वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और, और अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि video आप तक पहुंच सके। धन्यवाद। तो चलिए आप क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
तो चलिए पहला क्वेश्चन है, कला की गंधार शैली की उत्पत्ति हुई थी। ये चंद्रगुप्त मौर्य के राजकाल में, बी अशोक के राजकाल में, सी पुष्यमित्र शुंग के राजकाल में, डी कनिष्क के राजकाल में। तो इसका आंसर आप जरूर दीजिएगा। तो इसका आंसर है डी कनिष्क के राजकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उच्च शिक्षा का केंद्र वल्लभी स्थित था। ये गुजरात में, बी महाराष्ट्र में, सी बिहार में, डी पश्चिम बंगाल में। तो इसका आंसर है ये गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अपनी राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद कौन ले गया? ये Alauddin Khilji, B Mohammad Tughlaq, C Firoz Tughlaq, D Ibrahim Lodi. तो इसका आंसर है B Mohammad Tughlaq. Next question की ओर बढ़ते हैं। कानपुर स्थित है ये सरयू नदी पर, बी यमुना नदी पर, सी गंगा नदी पर, डी गोमती नदी पर। तो यह स्थित है सी गंगा नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सिंदरी प्रसिद्ध है ये सीमेंट उत्पादन के लिए, बी उर्वरक उत्पादन के लिए, सी चीनी उत्पादन के लिए, डी स्टील उत्पादन के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा बी उर्वरक उत्पादन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पृथ्वीराज रासो लिखा गया है, किसके द्वारा लिखा गया है? ये जगनिक द्वारा, बी विद्याधर द्वारा, सी चंद्रबरदाई द्वारा, डी हेमचंद्र द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी चंद्रबरदाई द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गीता गोविंदम के रचयिता थे ये Vidyapati, B Dhoi, C Jaydev, D Lakshman Sen. तो इसका आंसर हो जाएगा सी जयदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दक्षिण भारत की विजय करने वाला पहला शासक कौन था? ये Alauddin Khilji, B Sher Shah, C Babur, D Aurangzeb. तो इसका आंसर हो जाएगा ये अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जैन धर्म का सर्वाधिक महत्वपूर्ण सिद्धांत है ये तीर्थकर पूजा, बी मोक्ष प्राप्ति, सी अहिंसा, डी तीर्थ यात्रा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी अहिंसा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। खजुराहो के मंदिर स्थित है ये गुजरात में, बी महाराष्ट्र में, सी मध्य प्रदेश में, डी उड़ीसा में। तो इसका आंसर हो जाएगा सी मध्य प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम स्त्री मुस्लिम शासक कौन थी? ये Chand Bibi, B Razia Begum, C Noorjahan, D Mumtaz Mahal. तो इसका आंसर हो जाएगा B Razia Begum.
Next question, Bharat में मुगल साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? ये Babur, B Humayun, C Akbar, D Shahjahan. इसका आंसर हो जाएगा ये बाबर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लक्षद्वीप स्थित है ये अरब सागर में, बी बंगाल की खाड़ी में, सी हिंद महासागर में, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ये अरब सागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने कराया था? ये अकबर ने, बी जहांगीर ने, सी शाहजहां ने, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी शाहजहां ने। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए बढ़ते हैं। भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? Aurangzeb, B Shah Alam, C Bahadur Shah Zafar, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी बहादुर शाह जफर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने भारत में सर्वप्रथम व्यापार केंद्र स्थापित किए थे? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। ये डच, बी अंग्रेज, सी पुर्तगाली, डी फ्रांसीसी। तो इसका आंसर हो जाएगा सी पुर्तगाली। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ये राजा राम मोहन राय ने, बी स्वामी दयानंद ने, सी रामकृष्ण परमहंस ने, डी स्वामी विवेकानंद ने। तो इसका आंसर हो जाएगा ये राजा राम मोहन राय ने। प्रकाश संश्लेषण में उपयुक्त गैस है ये oxygen, B nitrogen, C carbon dioxide, D ozone. तो इसका आंसर हो जाएगा C carbon dioxide.
Next question, Thomas Alva Edison ने आविष्कार किया ये बिजली का bulb, B bicycle, C television, D computer. तो इसका आंसर हो जाएगा ये बिजली का बल्ब। नेक्स्ट क्वेश्चन,
कोशिका शब्द का निर्माण किया ये जे बी एस होल्डन ने, बी रॉबर्ट हुक ने, सी अल्डस हैक्सल ने, डी ग्रेगर मेंडल ने। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रॉबर्ट हुक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेरी बेरी रोग होता है vitamin option A B one की कमी से, ऑप्शन बी सी की कमी से, ऑप्शन सी ए की कमी से, ऑप्शन डी बी फोर की कमी से। इसका आंसर हो जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थायराइड हार्मोन की न्यूनता से होता है ऑप्शन ए बौनापन, ऑप्शन बी गलकंड, option C acromegaly, option D Addison का रोग। इसका आंसर हो जाएगा गलकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
घरेलू मक्खी के कारण होता है। ऑप्शन ए मधुमेह रोग, बी हैजा रोग, सी कैंसर रोग, डी मलेरिया रोग। इसका आंसर हो जाएगा बी हैजा रोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में किसे लाफिंग गैस कहा जाता है? Option A S O two, option B C O two, option C N N two O, option D O three. तो इसका आंसर है सी एन टू ओ।